नमस्ते, अ'ऊं प्रज्ञा सलोत्रा, सिद्धी लकीर उप्पर तुसें सारे लोकें दा मता मता मल्हार करनी। साढ़ा देश जेह्ड़ा ऐ ना, ओह् रंग बरंगे फुल्लें दा इक गुलदस्ता ऐ। जि'यां हर इक फुल्ल दे बक्खरे बक्खरे रंग होंदे ना, इ'यां गै साढ़े हर इक प्रदेश दे जेह्ड़े ओह् रंग बी बक्खरे बक्खरे होंदे, ओह्दा खान पीन बी जेह्ड़ा ओह् बक्खरा बक्खरा होंदा ते उं'दा लबास बी जेह्ड़ा ओह् बक्खरा बक्खरा होंदा। और जे में गल्ल करां उं'दे धार्मिक स्थान दी, ते उत्थै केह् किश दिक्खने गी थ्होंदा ऐ कि सारेआं दी अपनियां अपनियां मान्यतां न, सारेआं दी बक्खरियां बक्खरियां आस्थां न। ते अज्ज जेह्दी में गल्ल करा नी ऐ, ओह् ऐ Rajasthan दा इक मंदर, श्री करनी माता जी दा मंदर। और उत्थै दी आस्था, उत्थै दी मान्यता लोकें दी एह् ऐ कि उस मंदर च ज्हारें दे स्हाब दे चूहे न, और उन चूहे गी ओह् उ'नेंगी पूजा बी करदे न उं'दी। और ओह् प्रदा-, अ, प्रसाद जेह्ड़ा अस बनान्ने होन्ने आं मंदर चाढ़ने ताईं, ओह् प्रसाद जेह्ड़ा ओह् पैह्लें चूहें दे अग्गें जेह्ड़ा ओह् चाढ़दे न, ओह् खंदे न, फ्ही ओह्दे बाद चू जेह्ड़ा ओह् प्रसाद जेह्ड़ा ऐ ओह् लोकें च बंडदे न। अस अक्सर सुनने होन्ने आं कि चूहें दा जूठा खाद्धे दा जेह्ड़ा ऐ ओह् कोई खाई लै ते ओह् मरी बी सकदा ऐ, उसी कोई बमारी बी होई सकदी ऐ। पर उत्थै दे लोकें दी, अ, एह् आखना ऐ उं'दा, एह् मन्नना बी ऐ उं'दा कि चूहें दे खाद्धे दा प्रसाद जिस बेल्लै अस खन्ने होन्ने आं ते साढ़े बिच्चों हाले तक कोई बी बमार निं होएआ ते ना गै कोई मरेआ। एह्दे च किन्नी सच्चाई ऐ एह् ते अग्गें अग्गें पता चली गै जाना ऐ। पर में तुसेंगी एह् सना दी ही कि बक्खरियां बक्खरियां आस्थां न लोकें दियां, बक्खरियां बक्खरियां मान्यतां न। उत्थूं दे लोक एह् बी आखदे न कि एह् साढ़े पूर्वज न और उ'नेंगी चूहा निं आखदे, ओह् उ'नेंगी काबा आखदे न। ओह् उं'दा एह् मन्नना ऐ कि एह् चूहे निं ऐ, जिस बेल्लै साढ़े जेह्ड़े एह् साढ़े पूर्वज न, साढ़े बिच्चों कोई बी पूरा होई जा ते अस चूहा गै जेह्ड़ा ओह् बनी जन्ने होन्ने। और उस मंदर दी हर अग्गें पिच्छें जिन्नियां बी दकानां न, ठीक ऐ, हर जगह तुसेंगी चूहे गै लब्भनगे। कुतै दकानें च, मतलब खाने आह्ली चीजें दे बिच बी तुसेंगी चूहे गै लब्भनगे, पर उत्थै दे लोक ना गै ओह्दे उं'दे कोला गिच्च खंदे न, ओह् दिक्खियै उ'नेंगी मत्था टेकदे न और एह्दे कन्नै कन्नै उं'दे खाद्धे दा जेह्ड़ा ऐ ओह् आपे बी खंदे न। और इक चीज होर में, में दिक्खी जेह्ड़ी ओह् मिगी थोह्ड़ी जेही अलग लग्गी, बक्खरी लग्गी दिक्खने गी। उत्थै केह् हा कि इक बड्डी जेही परात च दुद्ध पेदा हा और सारे चूहे जेह्ड़े न ओह् दुद्ध जेह्ड़ा ओह् पिया दे। उत्थै दे लोक जो किश चाढ़ा दे न, कोई मठाई चाढ़ा दा, कोई किश बी चाढ़ा दा। ते जिस बेल्लै ओह् दुद्ध पिया दे हे, मठाइयां खावा दे हे, ते लोक अपने फोनै च अपने रिश्तेदारें गी वीडियो कॉल करियै ओह् उ'नेंगी दस्सा दे हे कि महाराज एह् दिक्खो साढ़े पूर्वज न, और ओह् वीडियो कॉल उप्पर बैठे दा बंदा जेह्ड़ा ऐ ओह् बी हत्थ जोड़ियै मत्था टेका दा। ते एह् चीज बड़ी गै जेह्ड़ी मिगी बक्खरी दिक्खने गी थ्होई, ते में सोचेआ की ना तुसें सारे लोकें गी बी एह् चीज जेह्ड़ी ऐ ओह् जरूर दस्सां।
राजेंद्र सिंह, श्री करणी मंदिर देशनोक।
आप कितनी देर से इस मंदिर में सेवा कर रहे हैं?
मैं करीबन 18 साल से इस मंदिर में सेवा कर रहा हूँ। मंदिर करणी माता जी के परिवार से हूँ, पुजारी परिवार से हूँ और यहीं रहता हूँ। और आप ये मंदिर एक अद्भुत है और अविश्वसनीय है और ये मंदिर करीबन 600 साल प्राचीन है। और इस मंदिर के अंदर ये माता जी की कर्म भूमि है। करणी माता ने यहाँ 100 साल शरीर सामान्य रूप में तपस्या की थी। करणी माता ने Bikaner बसाया था, बीका जी को राजा करणी माता ने बनाया था और जोधपुर मेहरानगढ़ का फोर्ट की नींव भी माता जी के स्वरूप माता जी ने लगाई थी। अपने जीवन काल में करणी जी ने हजारों चमत्कार किए थे। करणी जी ने यहाँ सुष्ठ शासन स्थापित किया। करणी जी ने मतलब गायों के लिए यहाँ गौरक्षक मतलब ओरण को बनाया और हजारों चमत्कार किए थे। आप इस मंदिर में जो आप चूहे देख रहे हो, इन यहाँ इनको चूहा नहीं कहते, इनको कहते हैं काबा। करणी जी का सांसारिक सुख दुख से कोई लेना देना नहीं था, वो तो ब्रह्मचारिणी थे। फिर अपने पति को दुर्गा का रूप दिखाया, फिर अपनी छोटी बहन से शादी करवा देते हैं। छोटी बहन के चार लड़के हुए, चार लड़कों में से सबसे छोटे थे लाखन जी। Rajasthan में दो जलाशय, एक तो है पुष्कर, दूसरा है कोलायत। कोलायत यहाँ से करीबन 70 किलोमीटर दूर है। तो कार्तिक पूर्णिमा को मेला लगवा था। करणी जी ने मना किया था, लक्ष्मण तुम कहीं जाना मत। दोस्तों के साथ वो कैमल कार्ट पर बैठ के वहाँ चले गए। उनको तैरना तो आता नहीं था। जैसे ही उन्होंने पानी के अंदर जंप लगाई, वहीं उनकी मृत्यु हो जाती है। मृत्यु होने के पश्चात दोस्तों के द्वारा उनके पार्थिव शरीर, डेड बॉडी को कैमल कार्ट पर रख के यहाँ लाया जाता है, जो माता जी का निज मंदिर है। यहाँ लाने के पश्चात करणी लक्ष्मण जी की माँ, लखन जी की माँ गुलाबई, उन्होंने बहुत ज़्यादा रुद्र किया, अभी आप तो साक्षात नव दुर्गा भुवनेश्वरी पार्वती स्वरूपा हो, आप Bikaner बसाए, जोधपुर बसाए, राजपूत लोगों जो को जीवन दान दिया है, आज अपने घर अपने पुत्र की मृत्यु इसे भी जीवन दान दो। करणी माता अपनी बहन को समझाते हैं, भी मैंने भी मान्य रूप में जन्म लिया, मैं भी शरीर त्यागूंगी नहीं, अपने परिवार के लिए क्या किया है। बहुत ज़्यादा हट करने लगे, नहीं माने। तब करणी माता ने अपने बच्चे को अपने निज हाथों में उठाया, जो अभी माता जी का मंदिर है, पहले ये करणी माता का पूजा स्थल था, वहीं अपने बच्चे को ले गए और रख दिया और दरवाज़ा बंद कर लिया। फिर यमलोक गए, धर्मराज यमराज के पास गए, कहा भी मेरा बेटा जो तुम्हारे पास आ दे दो। धर्मराज यमराज ने कहा भी आप तो साक्षात नव दुर्गा पार्वती स्वरूपा हो, आप इसे तो ले जाएंगे, आपके तीन लड़के और हैं, तीन लड़कों में से किसी और की डेथ होगी, फिर इनको लेने के लिए आएंगे तो सृष्टि का नियम कैसे होगा, 84 लाख योनियों का क्या होगा, स्वर्ग नरक की व्यवस्था कैसे होगी। तब करणी जी ने कहा भी आज की याद दिला दिया, अच्छा किया, आज के बाद मेरे बेटे तुम्हारे पास नहीं आएंगे, मेरे जीते जी किसी लड़के की मृत्यु नहीं होगी, अगर मृत्यु होगी तो वो मेरे पास ही रहेंगे। फिर करणी जी ने गणेश जी के वाहननुमा सिर्फ चूहे की आकृति को चुना। फिर यहाँ, यहाँ इनको चूहा नहीं कहते, इनको बोलते हैं काबा। काबा मतलब करणी बालक, करणी माता के छोटे बच्चे। कुछ काबे बना दिए। प्रेजेंट टाइम में हम जो करणी जी के परिवार से हैं, हमारी जाति चारण है। करणी जी के पति का नाम था देपो जी, इसलिए हम लगाते हैं देपावत। देपावत परिवार की जनसंख्या वर्तमान में 5000 है। 5000 देपावत परिवार में से हम में से किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है देपावत परिवार में, तब हमारा नेक्स्ट रिबॉर्न इन काबों के रूप में होता है। इनको चूहा नहीं कहते, काबा के रूप में होता है। अगर मैं हूँ, करणी जी के परिवार से हूँ, अगर मेरी डेथ हो जाती है तो मेरा नेक्स्ट रिबॉर्न काबा के रूप में होगा। आज माता जी के जहाँ निज मंदिर है, जहाँ माता जी की मूर्ति लगी, मैं वहीं रहूँगा, वहीं लिए मेरे स्वर्ग। और मैं बाहर जब हम बुरा कर्म करते हैं तो इसी मंदिर परिसर में लिए हमारे बाहर की जगह है। बाहर वाला काबा अंदर नहीं जाता, अंदर वाला काबा बाहर नहीं आता। इसी मंदिर के अंदर स्वर्ग नरक है। हम सामान्य और हमारे में से जो अच्छा कर्म करता है वो वाइट काबा बनता है। वाइट उसे देखना अच्छा माना जाता है। लोग अपनी मनोकामना लेके आते हैं, उनकी मनोकामना पूर्ण होती है, देखना शुभ माना जाता है। वाइट काबा जो हमारे हमारे में से बहुत ही वेरी वेरी गुड कर्म, अच्छे कर्म करता है, वो बनता है। उसे माता जी का भी स्वरूप मानते हैं। उसे देखना
ये मंदिर की कुछ टाइमिंग है, किस कि, कितने देर के लिए ये मंदिर खुला रहता है या ये दिन रात हर टाइम खुला रहता है?
देखो देखो ये मंदिर सुबह चार बजे से रात दस बजे तक खुला रहता है। इस ये मंदिर कभी बंद नहीं होता। सूर्यग्रहण चंद्रग्रहण बहुत कभी भी बंद नहीं होता है। और ये अभी सिर्फ कोरोना के काल के महामारी के कारण अभी थोड़ा बंद हुआ था, बाकी कभी बंद होता ही नहीं है, खुला ही रहता है। और ये माता जी के उस समय से व्यवस्था है और उस हिसाब से व्यवस्था चल रही है। अब ये जो चूहे हैं, हम मतलब इनको बोलते हैं, ये काबे इनको बोलते हैं तो काबा, और ये अलग ही है क्योंकि हम लोग हैं, हम लोगों का डेथ होता तो हमारा जन्म यही होता है।
ये किसी को काटते नहीं?
और इसी मंदिर के अंदर हमारा स्वर्ग नरक है, ये हमारा परिवार है, हमारे पूर्वज है। हम लोगों का, हम धर्मराज यमराज के पास नहीं जाते, किसी चौरासी लाख योनों में नहीं जाते। अब सामान्यतः हम अपने घर में एक चूहे को पाल लेते हैं बाहर से किसी को, तो उसको खाना खिलाते हैं तो कितना फैट हो जाता है, मंडे के बाद कितनी बदबू होती है, कितनी डिजीज होती है, कितनी बीमारियाँ होती हैं। यहाँ कोई डिजीज़ नहीं, कोई बदबू नहीं है। अब यहाँ अभी इस प्रेजेंट टाइम में कोरोना चल रहा है। कोरोना से पहले सूरत में महामारी प्लेग जैसी बीमारी फैली थी, तो लोगों ने आकर जो प्लेग वाले रोगी थे यहाँ आकर जो काबा पानी पीते हैं उस पानी को पिए ठीक हो गए। जब भी हम बीमार होते हैं, जो ये काबे पानी पीते हैं, इस पानी को हम पीते हैं ठीक हो जाते हैं, कोई बीमारी और कोई डिजीज और कोई डिजीज नहीं होती, किसी को ठीक हो जाते हैं, कोई बीमारी और होती है तो।
तो उससे कोई बीमारी, उससे कुछ नहीं होता है। मैंने सुना है कि यहाँ पे जो प्रसाद चढ़ता है वो भी पहले काबा खाते हैं और उसके बाद बाकी लोग खाते हैं।
बिल्कुल वो माता जी के चढ़ता है, माता जी के चढ़ने के पास जो काबा खाते हैं हमारे पूर्वज हैं, उसके बाद हम खाते हैं उसे। किसी प्रकार की कोई बीमारी नहीं होती, कोई डिजीज़ नहीं होती, क्योंकि यह हमारा परिवार है।
तो बाहर के लोग जो आते हैं, आप लोग तो यहीं के रहने वाले हो, आप लोग तो इन सब चीज़ों को मानते हो, जो बाहर के लोग आते हैं क्या वो भी इन प्रसाद को?
बिल्कुल देखो, इस बाहर के जो भी आते हैं, जो माता जी से आस्था रखना है, बिलीव रखता है हिंदूरिज्म के बारे में और इनके बारे में जानता है, जो भी हो, अगर न भी जानता हो वो भी खाता है तो किसी प्रकार का कुछ नहीं होता, क्योंकि माता जी का प्रसाद है। इसे लोग मतलब आस्था से खाते हैं और जो भी अपने मतलब कोई बीमारी और कुछ भी नहीं होती है। बाहर से दूर दूर से पूरे भारतवर्ष से आते हैं, विश्व भर से भी लोग आते हैं। जो हम ये पानी पीते हैं वो लोग कभी खुद भी पानी पी के देखते हैं कि अच्छा लगा, कभी कोई बीमारी और कुछ नहीं होती। तो ये आस्था और विश्वास पे है।
तो आप हमें बता सकते हैं यहाँ पे टोटल कितने काबा हैं?
देखो, काबों की संख्या असंख्य है, गिन तो सकते नहीं, पर माता जी के चमत्कार स्वरूप वो जितनी संख्या है माता जी की वो उतनी ही रहती है।
कितने ऐसे लोग होंगे जिन्होंने अभी तक सफ़ेद काबा देखे होंगे?
हजारों के। देखो, माता जी के मंदिर परिसर में सात आठ वाइट काबा है, वो लग इतने ही हैं पूरे मंदिर परिसर में।
सिर्फ सात आठ।
वो घूमते रहते हैं, भक्तों को दर्शन देते रहते हैं और कभी लोगों को तीन तीन घंटे ही लग जाते हैं देखने में, पर दिखते ज़रूर हैं। और चील का भी रूप माता जी का माना जाता है। और सर्वप्रथम करणी जी ने जोधपुर करणी माता ने बसाया था, बीका जी की शादी करणी माता ने करवाई थी। और जैसलमेर के महाराजा को ऐसा मतलब रोग था उसको ठीक किया। अलवर के महाराजा बख्तावर सिंह जी को ऐसा वेदना से मुक्ति दिलाई। अपने जीवन काल में बहुत सारे चमत्कार किए थे और आज भी हजारों चमत्कार करते हैं और बहुत सारे चमत्कार होते हैं।